वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते गुरुबानी अर्थ बोध दी चौती किष्ट विच सारें दा निगा स्वागत है। इस वीडियो विच असी सुले सहिव जी दी बानी दे अगले शब्द दे अर्थ जानांगे। नगर नगर दा अर्थ है पिंड कसवा सो गुरुबानी विच शरीर नो नगर दी तुलना दिती है क्योंकि इस शरीर विच भी बहुत कुछ है। सो नगर दा अर्थ है शरीर रूपी पिंड शरीर रूपी नगर। मिल साधू लले नो से आरी है मिलके। अर्थात गुरु साधू नो मिलके। खंडल खंडा है। खंडल दा अर्थ है खंडा दा जोड। खंडा वने तोड़ देना, सो जोडनू तोड़या जांदा है, लिव मंडल मंडा है, मंडा दार थंदे जोडना, खंड़ दार थंदे तोडना, जितना असी याम जदों विचार विटांदरे दी घलांदी, ते सिकने खंडन अटे मंडन, खंडन होंद है किसी दे विचार नों कटना ते मंदन होंद है अपना विचार देना जिन्हों सी कहने है ब्रेंस्टॉर्मिंग या विचार वत अंदरा या डिस्कशन कहते हैं सो उन्हों कहने है खंडन मंदन किसी चीज़नों तोड़ना। मुद्धन जोड़ना। फिर्ट भूर्स लिव अचाड़न जुट्यू है। ढंजली होटों तोड़न दीकिरिया। दंड़ दंड़यां रंग्दे लंब्र इपयर regret मद्धवा रंग्दि मंहर है। ते उद्धा प्रणाम कर देने नमस्कार कर देने ते उन्हों के अजने डंड वत डंडे वांग सिद्धा बंदा थले लुमा पह जाएगे साकत साकत दार्थ है माया दे पुजारी या रबतों तुट्टे होए मुलुखा वास्ते साकत अक्खर गुरुबानीच वरत्या गया है साध ना जाने या साध दार्थ है स्वाध नहीं जाने या तिन अंतर वना दे अंदर रारेन शारिये वना दे अंदर रथात मन विच सिर्दे उत्ते, आत्मिक मौत रूपी डंडा साहर देहन, सिर्दे उपर, रारेनुस्यारिये सिर्दे उपर, हर हर नाम समाने, प्रभु नाम विच मस्त लीन समाए हुए, पावदा अर्थ है संसार, मस्कीन दार्थ है, आजिस, या निमाने, या दीन, राख राख साधी रख्या कर, वड़ वड़ा है, प्रभु तुम, प्रभु न समबोदन है, वाईगरु न समबोदन है, ये वाईगरु जी, तुसी वड़े तो वड़े हो, तुम वड़े तो वड़ा है, नाम अधार देक है नाम ही आसरा है नाम ही सहरा है नाम में ही सुख मंड़ा है नाम में ही अर्थात नाम राही ही सुख नाल जोड मेल बनदा है सुख मंड़ा है अर्थात सुख जोड़ा जानदा है सुख नाल जोड मेल बनदा है यहां जीवन विच सुख दी प्राप्ति हु अर्थाद ए शबद गौडी राग विच चौथी पात्षाई गुरू रामदास पात्षा जीदा उचारन कीता गया है पूर्भी दार्थाई गौडी राग दी किसम है। मिल साधू, गुरू साधू नो मिल के इस काम करोध दे खंडलनू, जोड मेलनू, खंडा हे, तोड़ेया जा सकदा है या तोड़ेया जनता है पूर्व लिखत लिखे, बीते समय विच कीते गे चंगे कमा दे एवज वजों, जनुसी कहलें पूर्वले संसकार, पूर्वले करम, वदे फल वजों, गुरपाया, गुरू दे नाड सबब बंदा है पूर्व लिखत लिखे करम अर्था जो सी बीते विच कुछ चंगे कम कीते हुंदे हन इस बारे मैं एक गल जोड़ना चामाँगा कि माता पितादा अपने बच्चे नी परवरिश विच बड़ा बलड़ा योगदान हुंदा है । चो मैं अपने तजर्वेतों कह सकता कि मातामा ज़द बच्चा गोद विच ढंदा अनू गोद विच लेके बानी परवकरन बानी सुनया करन जदो बच्या कोल बैठते बैठा हुए सुत्ता हुए, अध सुत्ता हुए वज दे कोल बैठके सुपूनी साफ, जबजी साफ या सहज पाठ जड़ी बानी पढ़ देने वह बच्चे दे कोल परी जावे जदो बच्यानों गुर्दवारे लेके जाया जावे ते बच्चया नु प्रेड़े जावे की चाडू लान डी, जोड़े कार्च जोड़े आधी, बोचा लान डी, लंगर विच, लंगर वर्ताअं दी, आंडे मान डी सेवा जरूर कीती जावे ते ज़दो गुर्दवारे जाया जावे ऐना होवे कि मथ्ठा टेकया प्रकर्मा कीती कड़ा प्रशा लेके बार अगे ज़दो भी गुरु कर जाया जावे कुछ समां उत्रे जरूर बैठ्थय जावे बच्चया नहीं बी बैठ्थ drastically प्रेड़ना कीती जावे ते बच्चे नुसम जाया जागे कि गुरु कर विच दौड़ पाजनी करनी, गुरु कर विच बोलना नहीं, गुरु कर विच चौकणी मारके चुपचाब करके बैठना है अते कीर्टन सुनना है तो ए जड़ उसी कर देयां, तो ए उस बच्चे दे जीवन विच संसकार लिखे जा रहे हैं जड़ बच्चा जवान होएगा, अधखड होएगा, ते ए वले जड़े करम, पूरु वले करम जड़े बच्पन विच लिखे लेने, संसकार जड़े सिखाए लेने तो ए फिर अगे जाके इनदा अंकुर फूटता है, ते जीवन विचार उन्दा सवप बढ़ता है ते फिर की होंदा है, मन नन्यनुसी हरी है, मन विच हर लिव मंडल, हरी दे लिव दी जो मंडल है, हरी दे लिव दा जो संसार है, लिव मैंने अंदा लगन, परमात्मा दी लगन वाड़ा मंडल जड़ा है, और ना जोड़ बन जांदा है, मंडा है पहले जिस मन विच काम ते क्रोध जोड मेल सी वो गुरु सादुन मिलके तुट जन्दा है ते गुरु सादुन मिलके फिर परमात्मा दे नाड लगन जड़ी है जोड जन्दी है पहले मन विच हर विले ख्याल काम वासना दा, इच्छामा दा, लालच दा, गुसे दा, गोर्ध दा, गिले शीकविना दा, संसार सिवा मन दे विच पर जदों गुरमुखानी सिंगत मिली, गुरुनल साँज मी गुर्बानी पढ़नी विचारनी शुरू किती फिर मन विच्चों काम करोधा असर कटके परमात्मा दे प्यार दी लगन परमात्मा ने सिंडरन की तन सेवा दी लगन लग जन्दी है इस तरह फिर जीवन दे विच एक टर्निंग पॉइंट या एक नमा मोड आउदा है किने इस करके क्योंकि गुरू दी इन्नी बड़ियाई है जो जीवन नूँ नरकतों स्वरगाले पास से ले जन्दा है किन्दे कर सादू अंजुली गुरू सादू नूँ हत जोड के परनाम कर पुन वड़ा है ऐ बड़ा वड़ा पुन है करडन डवत पुन वड़ा है गुरू दे मोरे नेवजा एकवदम जिट जा अर्थात ऐ प्रतीक ने अर्थात अपना तन और मन गुरू नूँ स्मर्पित कर दे अपने मन दी मत त्याग दे ते गुरू दी मत नूँ ग्रेन कर है जे तुए करेंगा ते तेरे जीवन विच एकीता जान वड़ा बड़ा बड़ा पुन होएगा आम तो औरते असी रोज मरा दी जिंदगी विच चीडियान वट्टा पादें ना असी समझ देगी ये पुन दा कम है गया पारका मिच जाके चौंकते जाके यहां च्छतांते जाके आसी बाजरा, मक्की यहां होड, सतनाजा, दाने सुर्दने आ। सतनाजा दार थै सत अनाज त्यों कबूतर खानगे, चिडियान खानगे चिडियान खानगिया ते असी सोझदें कि यह बड़ा बड़ा पुन दा कम है गली विच कोई अवारा कुत्य कुन देने उनन नहीं जिन्यागया गुरु दी मतनू ग्रहन करना गुरु नू परणाम करना गुरु दे मोरे नतमस्तफ होना ते गुरु नू अपना तन्मन अरपन करना एही सब्तो वड़ा पुन जिन्यागया है साकत हर साधना जानेया जड़े माया दे पुजारी ने जेना दा त्यान सुर्थ हर विले माया विच रिंदी है हर साधना जानेया वो हरी दे परमात्मा दे जब प्रेम दा रस है वो दा स्वाद नहीं जान दे क्योंकि उस पासे तुरे ही नी, उना रत्यांते हर वेले माया वाले पासे रिंदा है तिन अंतर हूमे कंडा है, ते उना दे अंदर हूमे दा अहंकार दा तुमंडदा कंडा बन्या रिंदा है जिवें जिवें वो जीवन विच्छर देने चुब है एह हुमेदा कंड़ा चुबदा है दुख पावें तो दुख उना दी जिंदगी विच परवेश कर देने जमकाल सहें सिर रंड़ा है तो अपने सिर दे उत्ते इस तरह आत्मिक मौत दा रूपी जो डंड़ा है वो हमे जिन्दकी जड़ी है चिंता विच फिकर विच दार विच दुख क्लेश विच गुजर दी है असी जानदें जिवें की सधेट पैर विच कोई कंड़ा चुबजा वे तिस कंड़ा कंड़ा निदी वजाए कोई बड़ी पॉली बड़ी हाइप वालिटि दी बड़ी मेंगी तो कि विच्जों जेयो हो में दा कंदा नी कड़िया गुरूदी मत घरन करके पर उत्तों उत्तों कोई करम न कर ले कोई दानपुन कर दिता कोई गृबन कंबल बन दित तीर्थां ते जाए कोई वर्त रख लेया कोई हो और हवन करा लेया या ब्यंत किसम दे करम कांड कर ले पर अपने मन विच्छों होन मैं कड़ं दी कोशिश नहीं किती एदा मलग्यासी पेर विच्चों कंड़ा नहीं कड़ीती योटे पैर तो कंड़ा नहीं कड़ांगे साड़ी दुख तकलीफ ज़िए और नहीं जाएगी सो इसी तरह जीवन विच्चों भी जैसी चानने है कि दुख खलेश खतम हो जाए ते वो दे लही की करना चाहिए है कि सन्मों अपनी होमे गवानी चाहिए है सो होमे गवान दा सब्सक्त वधिया तरीका है शबद विचार जोद मुनुख गुरुवानी पढ़के गुरुवानी दे शबदी विचार करदा है फिर मन विच्चों होमे जानी शुरू हो जान्दी है हर जन्द हर हर नाम समाने उन्हें दूजी दुनिया है पहले बंद विच्च गुरुवानी जो साकत मुनुख ने जो उपनवाद सांसार संसार जनम्मरन जो दुख है घंडा है बोठ जानदा अना ना दर ख। अभिनासी जेदा कदी नास होनवाड़ा नहीं सत नाम अभिनासी शेय कोई है वे अकालपुर्ख परमात्मा वाहिगरू अल्ला राम खुदा वोदे ब्यंत नामने जिस भी नाम देनार चाहिए असी उनुचेते कर सकते हां पुर्ख वदार्थ है समाया वया सरव व्यापक अभिनासी पुर्ख परमेशर परम इशर इशर मैने मालिक परम इशर सबतो वड़ा मालिक वो सबतो गड़ा मालिक व्यापक ते जेदा कदी नाशनी हुन्दा एहोजा प्रभूनू वो हरीजन पालेंदे हन। बहुर सोब खंड ब्रहमंदा है। ते एदे नतीजे वज्यों उना दी सारे खंडां ब्रहमंदां विच बहुत ज़ादा शोबा हुन्दी है। वोना दा बहुत मानवत जन्दा है। एहोजे हरीजन लोक विच्वी ते पर लोक विच्वी सोबा खटते हन। हम गरीब मस्कीन प्रभ तेरे। हे वह ग्रुजी असी तेरे गरीब निताने निमाने मंगते सेव कहां। इस विर्ति देना समू परमात्मा के अर्दास करनी चाहिए है। अपनी माया दा, अपने रुतबे दा, अपने ग्यान दा अंकार करके गुरु मोरे नहीं जाना चाहिए। जदोई वह ग्रुगे अर्दास करनी है, ते ही करना तू समरत्थ वड़ा मेरी मत थोड़ी रां। हे प्रभुजी तुसी समरत्थो वड़े हो, मैं ते अंजान हां मू रखां। हे प्रभुजी असी तेरे ग्रीव निताने निमाने दीन हैगे हां। हर राख राख वड़़ा है। ए वड़े तो वड़े वाही गुरू, वड़े तो वड़े प्रभू, साधी रख्या करो, साधी रख्या करो, के तों, इना विकारां तों, काम तों, क्रोध तों, होमे तों, साधी रख्या करो, जन नानक नाम अधार टेक है, दास नानक, एगल किंदे हन, गुरू, रामदास पस्पाजीदा इशवदे, युकिन् देने दास नानक एगल किन्दे हन की मेरे वास्ते नाम ही आस्रा है ते पروदा नाम ही मेरे ली सहारा है हर नाम में ही सुखमनडा है ते हरी दे नाम विच जूडके ही परमातमा दे नाम दे नार mówi पाया ही परमात्मा दर सिम्रन कीतियां ही सुख मंडा है सुख दे नाड जोड मेल बंदा है अर्थात जीवन विच सुख प्राप्त कीता जा सरदा है इदर उदर पजन्दी बजाए या हूर कई तरीके अपनानती बजाए संणों सिर्फ ते सिर्फ अकाल पुरुख परमात्मा जो सरव्यापक है साधे अंदर वी है बाहर वी हैborne हर जगा है जल विच भी थल विच भी महियल विच भी वो साधे नाली है उदे सिम्रन विच जु परवान करनिया जी उल्लाँ चुकांदी खिमा आप सारें दा बहुत बहुत तनवाद वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते है